हलो फ्रैंस, आज के इस वीडियो में मैं आपको यhe बताने जारूं की कैसे आप अपने विवोवाई 100 added वाइल पोन में आप जो है मैसेज सेंद सांड सेटिंग को आप disabled कैसे कर सकते हैं तो आप तो हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में setting page आपको open करना है setting page को open कर लीजिए setting page में आपको नीचे आना है यहाँ पर आपको option मिलेगा sound का sound पर आपको इसे select करना है sound के इस page में आपको नीचे आना है यहाँ पर आपको option मिल जाएगा message send sound का ठीक है इस option के ठीक सामने आपको बटन दे रखा है इसे आपको select करना है तो यह बटन आपका black color में off हो जाएगा यानि कि आपकी message send sound setting इस तरीके से disable हो जाएगी ठीक है अब यह message send sound setting डिसेबल होने के बाद यह setting कैसे काम करती है यह मैं आपको समझा देता हूँ ठीक है आपके mobile phone के अंदर जो जो text message का app होता है text message का app होता है इस text message के app के अंदर अगर आप किसी को भी message send करेंगे तो आपका कोई भी sound create नहीं होगा ठीक है क्योंकि आपने यह message send sound setting डिसेबल कर दिया इसलिए ठीक है तो यह setting इस तरीके से काम करेगी आपके Vivo Y100 Android mobile phone में अब मैं आपको यह message send sound setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको अपने phone में setting page open करना है setting page में आपको सबसे उपर यह search icon select करना है और यहाँ पर आपको सबसे उपर यह search bar में type करना है message send sound ठीक है जो setting का name है वो आपको यहाँ पर पूरा पूरा type कर देना है इस तरीके से ठीक है तो आपको नीचे option show हो जाएगा message send sound कर यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान रखना है जब भी आप search bar में setting का name आप type करने तो आपको spelling mistake नहीं करनी है अगर आप spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे option show नहीं होगा इस तरीके से ठीक है तो spelling mistake नहीं करनी है इस बात का ध्यान रखना है तो च shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में ठीक है